हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज से कुछ टाइम के पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां पे आप सभी लोगों को Airdrop Masterclass, जिसमें आप सभी लोगों को बेसिक सिखाया था कि कैसे आप यहां पे फ्री में Airdrop को फॉर्म कर सकते हो। और उस वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके बताई थी, वो पार्ट वन था। आज के वीडियो में मैं आपके साथ पार्ट टू जो है वो डिस्कस करने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पे अगर आपके पास थोड़ा सा ज़्यादा फंड है तो आप यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें कर सकते हो, वो सारा कुछ आप सभी लोगों को डिटेल के साथ डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो जिसने भी पहली वीडियोस नहीं देखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, जाके जरूर चेकआउट करिएगा। पहला देखने के बाद ही ये वीडियो देखिएगा, तब आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। ठीक है, इसमें मैं आप सभी लोगों को कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ, तो ध्यान से इस वीडियो को जरूर देखिएगा। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर आप सभी लोगों को फ्री के जो भी Airdrops होंगे वो यहाँ पे हम चैनल पे डालते रहेंगे, जिससे आप सभी लोग फ्री में जो अपनी अर्निंग है वो आप यहाँ पे कर पाओ। तो यहाँ पे पहली कैटेगरी हमने यहाँ पे डिस्कस करी थी, अब यहाँ पे हम दूसरी कैटेगरी डिस्कस करने वाले हैं। ध्यान से समझना कि दूसरी कैटेगरी वो लोग हैं जहाँ पे आप सभी लोगों के पास 100-200 डॉलर का फंड है, आपने कुछ जो है वो यहाँ पे Airdrop से अर्निंग करी है। देखो मेरा रिकमेंडेशन यही है कि आप यहाँ पे अपने पॉकेट से पैसा मत लगाओ। अगर आप एकदम न्यू हो तो सबसे पहले आप यहाँ पे जितने भी फ्री के Airdrops हैं उनको यहाँ पे करो। ठीक है, यहाँ पे आप कर सकते हो, मल्टीपल कर सकते हो। ठीक है, आप यहाँ पे जितने भी मल्टीपल से कर सकते हो वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो जब आपके पास पैसा हो जाए, आप दो चार Airdrops का जब पैसा आपके पास हो जाए, फंड यूज करने लायक, फीस देने लायक, तब आप सभी लोग यहाँ पे ये जो सारे के सारे जो टास्क है वो आप यहाँ पे कर सकते हो। ठीक है, अब ये जो टास्क है दूसरा होता है वो होता है मेननेट लॉन्च होने के बाद। ठीक है, सबसे पहले वाले में हमने आपको टेस्टनेट के बारे में बताया था कि टेस्टनेट कैसे कैसे क्या क्या हो सकता है यहाँ पे। ये दूसरा जो है यहाँ पे आप सारे के सारे टास्क वहीं करोगे, बट यहाँ पे क्या होगा कि आपको जितने भी टास्क आप यहाँ पे करोगे उन सारे टास्क के लिए आपको यहाँ पे रियल फंड जो है ज़रूरत पड़ेगी। टेस्टनेट के लिए मैंने आपको बताया था कि टेस्टनेट क्यों यूज होता है, क्योंकि वहाँ पे यूज होता है वो उस प्रोसेस को टेस्ट करना चाहते हैं कि ये जो प्रोसेस हम यहाँ पे करने वाले हैं, लाइक ब्रिज करने वाले हैं, स्वैप करने वाले हैं, वो प्रोसेस सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, तो ये याद रखना। अभी हम यहाँ पे अगर हम मेननेट की बात करेंगे तो यहाँ पे जितने भी टास्क हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे, लाइक ब्रिज करेंगे, स्वैप करेंगे या फिर एनएफटी हम बाई करेंगे, तो वो सारा कुछ हमारा यहाँ पे रियल फंड के साथ होने वाला है। अब जैसे मान लो अगर आपने यहाँ पे कोई भी आपने आपके पास फंड है जो कि बीएससी पे है, मतलब बाइनेंस स्मार्ट चेन पे आप सभी लोगों के पास कोई फंड है, अब इसको आप किसी और यहाँ पे मान लो आप आर्बिट्रम पे करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे ब्रिज की नीड पड़ेगी। आप यहाँ पे ब्रिज करके एक चेन से दूसरे चेन पे आप यहाँ पे अपने फंड को ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो यहाँ पे जितने भी आप सभी लोग ट्रांजेक्शन करोगे उसमें आप सभी लोगों को यहाँ पे रियल फंड की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, वो जितना भी हो सकता है, एक डॉलर, दो डॉलर, तीन डॉलर, वो डिपेंड्स करता है कि चेन कौन सा है। अगर आप यहाँ पे ई आर सी ट्वेंटी मतलब एथेरियम का चेन यूज़ कर रहे हो तो आपको सबसे ज़्यादा फीस की नीड पड़ती है। अगर आप बी एस सी या पॉलीगन ये सब नेटवर्क अगर आप यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे थोड़ा सा कम आप सभी लोगों को यहाँ पे फीस की नीड पड़ती है। सबसे ज़्यादा जो फीस होता है वो होता है यहाँ पे एथेरियम का। ठीक है, तो यहाँ पे आप सभी लोगों को कौन-कौन से टास्क कंप्लीट करने पड़ सकते हैं, आप ब्रिज कर सकते हो, यहाँ पे स्वैप कर सकते हो, अगर हो सकता है आप सभी लोगों को यहाँ पे एनएफटी होल्ड करना पड़ सकता है, लिक्विडिटी प्रोवाइड करना पड़ सकता है, या फिर डेली चेक इन टास्क। अब daily, daily check in task में क्या होता है यहाँ पे कि आप सभी लोगों को, जैसे मैंने आपको वेब थ्री के बारे में बताया था, क्यू एन ए के बारे में बताया था, ए आई के बारे में बताया था यहाँ पे, तो उन सारे चीज़ों में क्या था कि आप सभी लोगों को डेली की डेली टोकन जनरेट करने थे। अब कहीं पे टोकन होगा, कहीं पे लीप्स होगा, मीन्स फॉर्मेट यही रहेगा, आप समझ लो, वो बस भले नाम किसी और चीज़ को दे दें, ठीक है। तो आपको वहाँ पे डेली चेक इन जब आप करोगे तो वहाँ पे आपको थोड़ी थोड़ी फीस की नीड पड़ेगी, ठीक है। वो सारा का सारा जो भी फीस होगा वो आप सभी लोगों का यहाँ पे होगा real fund, real fund use होगा वहाँ पे। उस रियल फंड से आप उस टोकन को माइन करोगे चेक इन करके, और उसके बाद जब वो लॉन्च होगा, मीन्स जब वो Airdrop अनाउंस करेंगे, तो जितना भी आपके पास वो टोकन होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको वहाँ पे जो रियल टोकन है जिसकी वैल्यू आपके मार्केट में मिलेगी, जिसको सेल कर पाओगे आप, वो सब सारी चीज़ें आप सभी लोगों को वहाँ पे मिलेगी, ठीक है। तो सेकेंड कैटेगरी इसी में आता है यहाँ पे। अब इसमें आप सभी लोगों को बहुत सारे गैलेक्सी टास्क, जिली टास्क, ये सब सारी चीज़ें आप सभी लोगों को यहाँ पे करनी पड़ सकती है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप यहाँ पे जिली टास्क या गैलेक्सी, गैलेक्सी टास्क जो है वो करके बताता हूँ मैं आपको कि क्या होता है यहाँ पे, ठीक है। तो जस्ट एक मिनट वेट करिए। देखो गाइस, ये एक वेबसाइट है जिसका नाम है गैलेक्सी। अब आपको यहाँ पे सबसे पहले ये जो प्रोफाइल वाला सेक्शन है, आपको यहाँ पे प्रोफाइल वाले सेक्शन पे जाना है, ठीक है। अब यहाँ पे मेरा अकाउंट बना हुआ है ऑलरेडी, तो आपको कैसे अकाउंट बनाना है मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आप सभी लोगों को गैलेक्सी को मेटामास्क से कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे सेटिंग में जाओगे तो सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आप सभी लोगों को सोशल अकाउंट का एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे अपना यूजर नेम सेट कर सकते हो, प्रोफाइल, वैलेट एड्रेस, ठीक है। अब यहाँ पे वैलेट एड्रेस दिख जाएगा जिस वैलेट से आपने यहाँ पे लिंक किया है। अगर हम यहाँ पे सोशल अकाउंट की बात कर लें तो सोशल अकाउंट पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे आपका ईमेल एड्रेस, आपका यहाँ पे ट्विटर, ठीक है, डिस्कॉर्ड और टेलीग्राम, ये सारा का सारा आप सभी लोगों को यहाँ पे इसको कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। जब आप यहाँ पे कनेक्ट करके रखोगे सारी चीज़ें, तब आप सभी लोगों का यहाँ पे जो गैलेक्सी होगा वो यहाँ पे टास्क को परफॉर्म करने के लिए रेडी हो जाएगा कि कैसे आप यहाँ पे टास्क को परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सिंपल सी, यहाँ पे एक मूव नेटवर्क का था। अब यहाँ पे मैंने ये टास्क को कंप्लीट किया है, जिसमें अभी दूसरा यहाँ पे अगर ओपन करूँ तो आपको बताता हूँ कि कैसे आप सभी लोग यहाँ पे कर सकते हो। 12 चैन का मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि यहाँ पे 12 चैन का आप सभी लोग यहाँ पे टास्क कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। ये चलो दूसरे वाले पर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। देखो यहाँ पे क्या क्या करना है, यहाँ पे देखो लिखा है कि फॉलो the 12 चैन ट्विटर्स, ठीक है। अब यहाँ पे आपको करना कैसे है, आपको सिंपल सा इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखो ये ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट करेगा आपको यहाँ पे ट्विटर पे। अब इसी ब्राउजर में आपको जिस भी ब्राउजर में आप सभी लोग यहाँ पे ये जो टास्क कंप्लीट करोगे, चाहे वो कीवी ब्राउजर होगा, चाहे वो मिसेस ब्राउजर होगा, चाहे वो यंडेक्स ब्राउजर होगा। देखो गाइस, जब आप फॉलो करके आओगे पीछे, आप यहाँ पे देखोगे तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे देखो ग्रीन हो गया, ठीक है। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे ये नीचे ग्रीन हो गया। बस आपको ऐसे ही करना है, जो भी टास्क आपको यहाँ पे कंप्लीट करना है वो सारा कुछ यहाँ पे लिखा गया है। रिट्वीट द ट्वीट, ठीक है, हैव यू बारह डिस क्लब डिस्कॉर्ड रोल, आप डिस्कॉर्ड को ज्वाइन करोगे, वहाँ पे ये जो रोल बोला है वो रोल लेंगे और यहाँ पे ये जो गोला वाला घूमा है, ये वाला जो एरो वाला है, इस पे आप क्लिक करोगे और ऑटोमेटिकली आप सभी लोगों का यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे डेली विजिट ऑफ बारह चैन, इस पर आप क्लिक करोगे, ठीक है। यहाँ पे मान लो आपने क्लिक किया, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ कि आपको यहाँ पे करना है। अब यहाँ पे आपने आपको विजिट करना था और विजिट करने के बाद यहाँ पे मैंने आपको वीडियो में बताया था कि जितने भी इनके नए नए डेस्क आएंगे वो सारा का सारा आप सभी लोग यहाँ पे यूज़ करते रहिए। लाइक यहाँ पे स्विच आपको करना है, हनी में चेंज करना है, ये सब सारा कुछ आप सभी लोगों को यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। जब आप यहाँ पे वो टास्क कंप्लीट करोगे, कंप्लीट करने के बाद आप सभी लोग आओगे और आने के बाद देखोगे तो यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा अगर आपने टास्क को सही तरीके से कंप्लीट किया है तो। अगर आपका टास्क इनकम्प्लीट होगा तो यहाँ पे देखो मेरा टास्क मैंने विजिट करना था तो यहाँ पे ग्रीन हो गया। अब ग्रीन होने के बाद यहाँ पे क्लेम पॉइंट आपका आ गया, ठीक है। यहाँ पे क्लेम पॉइंट पे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद अब आप सभी लोगों के यहाँ पे मेटामास्क में एक कंफर्मेशन जाएगी। अब उसको आप यहाँ पे कंफर्म करोगे, फिर जाके आप सभी लोग यहाँ पे ये जो ये जो आपका काम है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ता है, आपको यहाँ पे जो ये ओ ए टी लिखा है, देखो यहाँ पे मैंने क्लेम कर रखा है दोनों को, तो यहाँ पे आप सभी लोगों का क्लेम्ड आ जाएगा। अब ये कल को अगर हो सकता है कि ये Airdrop करें तो आपको यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि आपके पास ये ओ ए टी होना चाहिए, तभी आपको हम Airdrop करेंगे, ठीक है। तो ये होता है गैलेक्सी टास्क। ऐसे ही आपको यहाँ पे गैलेक्सी टास्क को कंप्लीट करना पड़ता है। बस ये सारा कुछ लिखा रहेगा कि आपको करना क्या है, ये सब कुछ यहाँ पे लिखा है कि करना क्या है। बस आपको उसी के अकॉर्डिंग जाके टास्क को कंप्लीट करके यहाँ पे वेरीफाई करोगे और जैसे ही सारा वेरीफाई हो जाएगा वैसे आप सभी लोग ओ ए टी को जो है वो क्लेम कर लोगे। तो गाइस आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आप सभी लोगों को गैलेक्सी टास्क जो है वो कंप्लीट करना है और ये सब सारा कुछ आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। जितने लोग भी नए लोग होंगे उन लोगों को ये सब सारी चीज़ें समझना तब ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद जब आप समझ के करोगे तो आप आसानी से सारा Airdrops, जैसे जैसे एक दो Airdrop को आप कंप्लीट करोगे वैसे वैसे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जितनी भी अगर आप टेस्टनेट टास्क कंप्लीट करोगे तो ट्राई करना कि कम से कम आप यहाँ पे दो से पाँच अकाउंट से करो, ठीक है। अगर आप इतने अकाउंट से कंप्लीट करोगे, देखो जिसमें कुछ में क्या होता है कि यहाँ पे आपको ट्विटर की नीड नहीं होती, तो जिसमें आपको ट्विटर की नीड नहीं होगी तो वो टास्क आप यहाँ पे मल्टीपल से कर सकते हो। अगर आपको गैलेक्सी करना है तो बस आपको मल्टीपल टेलीग्राम वो बनाना है और आप वो टास्क कंप्लीट कर सकते हो। कुछ में आप सभी लोगों को स्वैप करना है या कुछ में आप सभी लोगों को यहाँ पे लिक्विडिटी प्रोवाइड करनी है, ये टेस्टनेट की मैं बात बता रहा हूँ। तो उसको आप यहाँ पे दो से पाँच अकाउंट से तो एटलीस्ट करो ही करो, क्योंकि जब वो Airdrop मिलेगा तो ज़्यादातर चांसेस होते हैं यहाँ पे कि आप सभी लोगों को यहाँ पे मिल जाए। देखो दो चीज़ें होती हैं, अब यहाँ पे मैंने बताया था पहला टेस्टनेट, दूसरा मेननेट और तीसरा जो कि जहाँ पे आप सभी लोगों को ज़्यादा फंड की नीड पड़ेगी, ठीक है, वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ। अब उसमें क्या होगा यहाँ पे, ठीक है, हाइयर फंड अगर हम ऐसे लिख दें तो चांसेस देखो क्या होते हैं टेस्टनेट में, क्या होते हैं कि आपको वहाँ पे थर्टी टू फोर्टी परसेंट चांसेस होंगे Airdrops को मिलने की। मतलब अगर आप सौ प्रोजेक्ट में करते हो तो पच्चीस से तीस चालीस प्रोजेक्ट ही ऐसे होंगे जो कि Airdrops करेंगे, जिसमें से आठ दस ऐसे होंगे जो कि अच्छा आ, पैसा देंगे, कुछ होंगे जो ओके ओके देंगे, कुछ होंगे चिल्लर देके जाएंगे और कुछ तो स्कैम करके जाएंगे। ये यहाँ पे अगर आप यहाँ पे जो मीडियम वाला टास्क करोगे जहाँ पे आपको थोड़ा बहुत फीस की नीड पड़ सकती है, यहाँ पे थोड़ा सा रेशियो ज़्यादा है, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट प्रोजेक्ट ऐसे होंगे जो कि अच्छे निकलते हैं और तीस से चालीस परसेंट प्रोजेक्ट ऐसे होंगे जो कि स्कैम करके चले जाते हैं। स्कैम करने का मतलब कि वो कुछ ऐसी क्राइटेरिया ला देंगे जो कि आपके मतलब बहुत कम लोग एलिजिबल होंगे, या फिर वो बोल देंगे कि हम Airdrop ही नहीं करेंगे, ठीक है, या तो बोल देंगे कि ये बोट वाला था स्कैम, मीन्स आपने बोट वो किया था, बोट से किया था, इस वजह से वो आपको डिसक्वालीफाई कर देंगे। तो कुछ इस तरीके का तीन पाँच करके वो आपको डिसक्वालीफाई कर देंगे। और तीसरा जो होता है इसमें आपको मेहनत भी कम करनी पड़ती है और यहाँ पे जो चांसेस होते हैं वो लगभग नाइन्टी परसेंट तक होते हैं कि आप सभी लोगों को Airdrop मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये होती है कि आप सभी लोगों को यहाँ पे कुछ हिडन प्रोजेक्ट जो है वो भी मिलते हैं, तो अभी मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस अब ध्यान से समझने की कोशिश करो, ये हम थर्ड प्रोजेक्ट की बात करते हैं जहां पे आप सभी लोगों को स्टेक करना पड़ सकता है। जो भी आपने यहाँ पे सेकेंड में किया था लगभग लगभग वही है। अब यहाँ पे आप सभी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप करोगे तो उसका ज़्यादा बेनिफिट होगा। यहाँ पे सारा डिपेंड्स करता है कि कितना ज़्यादा आपने यहाँ पे उनको स्वैप करने में दिया है या कितना ज़्यादा स्टेक किया है। कई सारे प्रोजेक्ट थे, जैसे आप यहाँ पे डी वाई एम की बात कर लो, टिया की बात कर लो, ठीक है, या फिर कुछ ऐसे आते हैं जहाँ पे एथेरियम स्टेक करना पड़ सकता है, जैसे लेयर जीरो में हमने यहाँ पे जो लेयर जीरो का Airdrop बताया था वो, अभी जीरो लैंड का बताया था वो, इन सब में क्या था, वहाँ पे आप सभी लोगों को यूएसडीटी स्टेक करना था, ठीक है। जितना आप स्टेक करोगे उसी हिसाब से आपको पॉइंट मिलेगा और जब भी Airdrop अनाउंस होगा तो उसी के हिसाब से आप सभी लोगों को यहाँ पे जो टोकन है वो मिलने वाले हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी लोगों को यहाँ पे होने वाला है। अब इसमें आप सभी लोगों के पास जितना ज़्यादा फंड उतना ही ज़्यादा आपकी अर्निंग, ठीक है। जैसे अब यहाँ पे अगर हम बात करें स्वैपिंग की, ठीक है, कि स्वैप करना कैसे। अब मूव नेटवर्क का मैंने आपको यहाँ पे Airdrop बताया था, यहाँ पे आप सभी लोगों को जितना ज़्यादा वहाँ पे स्वैप वॉल्यूम कंप्लीट करोगे वहाँ पे उतना ज़्यादा आपको यहाँ पे पॉइंट मिलेगा, ठीक है। जितना ज़्यादा पॉइंट मिलेगा उतना ही ज़्यादा आप सभी लोगों को यहाँ पे अर्निंग होगी। लेकिन अब इसमें इशू ये है कि अगर आप यहाँ पे बार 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 टास्क को कंप्लीट करने जाओगे, एक टास्क को कंप्लीट करने में तीन से चार डॉलर की जो है वो फीस लगती है, ठीक है। अब तीन से चार डॉलर की फीस लगेगी। अगर आप यहाँ पे तीस से चालीस बार अगर आप सोच के देखो कि अगर आपने टास्क को स्वैप किया, ठीक है, अपने यूएसडीटी को, तो कितना ज़्यादा फंड लग सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी लोगों को इस तरीके का यहाँ पे आपको फंड जो है वो लग सकता है। बोरो करना है, लेंड करना है या फिर लिक्विडिटी प्रोवाइड करनी है किसी भी प्रोजेक्ट को, जो भी आपको यहाँ पे लिक्विडिटी के बोल रहा है वहाँ पे आप पाँच सौ डॉलर, हज़ार डॉलर, दो हज़ार डॉलर, इवन ज़्यादा भी अगर आप यहाँ पे लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हो या स्टेक करते हो तो वहाँ पे आपको उस हिसाब से जो है वो बेनिफिट होगा।
अब बात करें हम वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम में वहाँ पे आपको दो तरीके का हो सकता है। एक डेस्क हो सकता है, ठीक है, जहाँ पे आप सभी लोगों को स्वैप परफॉर्म करना पड़ सकता है। एक होता है परपेचुअल डैक्स, जहाँ पे आप सभी लोग फ्यूचर ट्रेड करते हो, बेसिकली ये है। तो यहाँ पे आप सभी लोग देखो जितना ज़्यादा फंड होगा उतना ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। जैसे मान लो सपोज करो दो बंदे हैं, एक लोगों के पास पाँच सौ डॉलर है, एक के पास पाँच हज़ार डॉलर है, ठीक है। अब दोनों ने सोचा कि हमको टास्क कंप्लीट करना है और हमको यहाँ पे क्या करना है कि हमको यहाँ पे जो अपना इस Airdrop में पार्टिसिपेट करना है। तो हम बात कर रहे थे यहाँ पे फाइव हंड्रेड डॉलर और यहाँ पे पाँच हज़ार डॉलर, ठीक है। अब समझने की कोशिश करना, पाँच हज़ार डॉलर। अब यहाँ पे इसने क्या किया, इसने लीवरेज लिया टेन एक्स का, ठीक है। यहाँ पे टेन एक्स का इसने लीवरेज लिया और समझ लो कि एक बार करने पे यहाँ पे पाँच डॉलर की जो फीस है वो जा रही है। तो यहाँ पे पाँच डॉलर का इसने लीवरेज लिया दस एक्स पे, तो लगभग इसका पाँच हज़ार डॉलर का जो वॉल्यूम है वो कंप्लीट होगा एक बार में। लेकिन यही सेम चीज़ अगर ये पाँच हज़ार डॉलर के साथ करता है तो पाँच हज़ार डॉलर एक साथ अगर ये कंप्लीट करेगा तो पाँच हज़ार इंटू टेन मतलब पचास हज़ार। आप समझ रहे हो कि टेन एक्स यहाँ पे हो जाएगा। तो अगर ये पाँच हज़ार डॉलर वाला मतलब अगर पाँच छः बार भी स्वैप मार देगा तो पता नहीं कितने लोगों से वो आगे चला जाएगा। तो ऐसे Airdrops में आप तभी पार्टिसिपेट करो जब आपके पास ज़्यादा फंड है। अगर आप छोटे फंड से करोगे तो उसमें क्या होगा, वो एक क्राइटेरिया ला देंगे कि आपके पास भैया इतना वॉल्यूम होना चाहिए तभी जाके होगा, इतना वॉल्यूम नहीं है तो आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो ये बस मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ। अगर आप एकदम न्यू हो तो आपको यहाँ पे ऐसे कोई भी Airdrop नहीं करना है जिसमें ज़्यादा फंड की नीड हो, ठीक है। प्रूफ देख के या कुछ ऐसा देख के आपको मोटिवेट नहीं होना है कि आप अपने पास से जो रखे हुए पैसे हैं उसको आप यहाँ पे लगाओ और उसको लगाने के बाद आप यहाँ पे Airdrop ज्वाइन करो, वो एक गलत चीज़ हो सकता है मेरे ख्याल से। ये मेरा ओपिनियन है पूरा पूरा। मैं अभी तक कोई भी अपने पॉकेट से लगा के किसी भी Airdrops में पैसे मैं नहीं करता। इवन मैं शॉपिंग जो नॉर्मल फीस वाले भी पैसे होते हैं वो भी मैं तभी यूज़ करता हूँ जब मुझे किसी Airdrop से मिलेंगे, ठीक है। तो आप भी पहले फ्री के जितने भी माइनिंग एप्लीकेशंस हैं उनको करना स्टार्ट करो, उसके साथ साथ जितने भी टेस्टनेट हैं उनको करना स्टार्ट करो। इवन आपको मेरे चैनल पे बहुत ज़्यादा exchange offer and wallet offer देखने को मिलेगा, जहां पे आप सभी लोगों को फ्यूचर बोनस देखने को मिलता है। तो फ्यूचर बोनस से आप यहाँ पे ट्रेड करना सीखो कि फ्यूचर बोनस से कैसे ट्रेड कर सकते हो। पहले हम यहाँ पे सिग्नल नहीं देते थे, अभी हमने यहाँ पे सिग्नल भी देना स्टार्ट कर दिया है और आप जाके सिग्नल में देख सकते हो 80 टू 90% एकदम परफेक्ट सिग्नल जाता है, कुछ में स्टॉप लॉस हिट होता है, लेकिन अगर आप सही तरीके से प्लान करके करोगे तो वहाँ पे आप सभी लोग भी अच्छा खासा जो प्रॉफिट है वो बना पाओगे, ठीक है। तो इतना समझ में अगर आपको आ गया होगा, फिर भी अगर किसी चीज़ में कहीं पे भी अगर आपको दिक्कत होती है तो मेरा टेलीग्राम चैनल 24/7 ओपन है, आपको तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा। कमेंट करो, आपको तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। उसके साथ साथ हम अभी नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं लगभग लगभग 30 से 40 ऐसे प्रोजेक्ट जो कि यहाँ पे अभी करंटली रनिंग में है। तीनों कैटेगरी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्द आएगी। तो सबसे पहले इतना सीख लो कैसे आपको ये सब सारी चीज़ें करनी है।
कैसे आप सभी लोगों को यहाँ पे प्लेटफॉर्म से विड्रॉ करना है, कि किस किस नेटवर्क में होना चाहिए। क्योंकि मैं जब स्टार्टिंग डेज में था तो मुझे ये बहुत दिक्कतें आती थी कि जैसे मान लो मैं एथेरियम विड्रॉ कर रहा हूँ तो एथेरियम के भी पाँच ठो नेटवर्क है। अब वो नेटवर्क कैसे डिसाइड करना है, क्या करना है, मेटामास्क में कैसे हमको यहाँ पे अलग-अलग नेटवर्क ऐड करना है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे ऐड करेंगे वीडियोस में। लेकिन उसके लिए आप सभी लोगों को अगर आप कमेंट करके बताओगे कि आपको क्या इशू आ रही है, अगर एक भी बंदे ने बोला कि मुझे इस टॉपिक पे इशू आ रही है तो मैं अगली वीडियो में उसको ज़रूर ऐड करूँगा। बाकी जो मेरी प्लानिंग है वो ये है कि मैं कुछ ऐसे प्रोजेक्ट डिस्कस करूं आपके साथ, चाहे वो माइनिंग प्रोजेक्ट हो, चाहे वो यहाँ पे फ्री के टेस्टनेट प्रोजेक्ट हो, चाहे वो इन्वेस्टमेंट वाले हों, वो सारे के सारे जो प्रोजेक्ट हम यहाँ पे वीडियो में आने वाले कवर करेंगे और उससे आप सभी लोग यहाँ पे करके आप अच्छा खासा बेनिफिट जो है वो ले सकते हो। 2024-25 आने वाले टाइम जो है दो साल, वो सभी के लिए एक बहुत ही गोल्डन ईयर होने वाला है, ये समझ लो। अगर आप आज से समझ गए तो 2024-25 में आप बहुत ज़्यादा पैसे कमा पाओगे, इवन अगर आप अभी जीरो पे बैठे हो फिर भी। लेकिन आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा, और जिसके पास फंड है उनके लिए तो आप मतलब सोच भी नहीं सकते कि उनके लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। मिलीनियर बनना बहुत ही आसान है, लेकिन अगर आप यहाँ पे मेहनत करोगे, दो साल लग के जितने भी पैसे आ रहे हैं आपके पास उनको सही जगह पे इन्वेस्ट करो, सही कॉइन में इन्वेस्ट करो। गैम्बलिंग करने में मत उतरना कि एक हज़ार डॉलर है या सौ डॉलर है तो हम उसको सौ एक्स लीवरेज के साथ एक ही बार में एक ही झटके में हम बड़ा बना लें, तो वो गलती मत करना। एक प्रॉपर ट्रेडिंग सेटअप करके तब आप यहाँ पे ट्रेड करो, या फिर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो किसी ऐसे मीम कॉइन में जाके मत इन्वेस्ट करो। बहुत सारे लोग इस ताक में रहते हैं कि हमको सिब्बा जैसा कोई कॉइन मिल जाए कि हम सौ रुपये लगा के वहाँ पे लाखों रुपये बना लें, तो वो ऐसा नहीं होता है और किसी के साथ नहीं होता है भाई, किसी के साथ नहीं होता है। कोई एक ऐसा बता दो आप मुझे जो ये बोले कि मैं सौ रुपये इन्वेस्ट करके दस लाख रुपए बना लिया हूँ, कोई एक ऐसा बंदा बता दो, कोई नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे किसी का भी माइंडसेट नहीं होता। हर एक लोग अपना टारगेट सेट करके रखते हैं कि मेरे को टेन एक्स पे जाना है, मेरे को ट्वेंटी एक्स पे जाना है। किसी को नहीं पता कि वो दस हज़ार गुना जाएगा, किसी को नहीं पता कि वो बीस हज़ार गुना जाएगा, तो कोई इतना होल्ड नहीं करने वाला है। अगर वो मैनेजमेंट का है तभी जाके वो होल्ड कर सकता है, ठीक है। तो जैसा भी होगा आप बताइएगा कमेंट करके। नेक्स्ट वीडियो में हम सारी चीज़ें जो है वो कवर करेंगे।